Anda biryani बनाने के लिए हमने यहाँ बॉईल करके छः अंडे लिए हैं, जिसे हमने अच्छे से बॉईल करके रख लिया है। अब हम सारे अंडों को एक फॉक की हेल्प से प्रिक कर लेंगे, ताकि जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तो ये फ्राई होते टाइम इसके छींटे नहीं आएंगे। अब सारे अंडों को हमने प्रिक कर लिया है। अब हम कुछ इसमें मसाले डालेंगे ताकि इसके अंदर तक टेस्ट पहुँचे। थोड़ी सी हमने हाफ़ टी स्पून हल्दी डाल दी है और हाफ़ टी स्पून हमने मिर्च डाल दी है और अच्छे से कोटिंग करेंगे हम इसकी मिक्स करते हुए। हमने अच्छे से मिक्स करते हुए इसकी अच्छे से कोटिंग कर ली है। इस पैन में मैंने एक चम्मच ऑयल डाल के गरम पे चढ़ा दिया है। जैसे ऑयल गरम होता है तो हम आहिस्ता से हमारे अंडों को इसमें डालते जाएंगे ताकि इसमें अच्छा सा एक कलर आ जाए। सारे अंडे हमने इसमें डाल दिए और मीडियम टू हाई फ्लेम रखते हुए हम अच्छे से इन्हें फ्राई कर लेंगे। ऊपर नीचे पलटते हुए हम इसे फ्राई कर लेंगे। बहुत अच्छा सा इसमें कलर आ गया है, बहुत अच्छा डार्क सा कलर आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और अंडों को निकाल लेंगे बाहर। यहाँ हमने एक बड़े पतीले को गरम पे चढ़ा दिया है और इसमें हम दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है तो हमने यहाँ तीन मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस में काट लिया है। ऑयल गर्म हो गया है, हमने यहाँ जो प्याज ली है इसे डाल देंगे और इसे डाल के अच्छे से हम फ्राई करेंगे जब तक प्याज का कलर अच्छा सा नहीं आता है। प्याज का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अभी हम इसे थोड़ा सा कलर और डार्क करेंगे। प्याज का कलर डार्क हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को स्लो करेंगे और स्लो फ्लेम करके आधी प्याज को हम निकालेंगे, क्योंकि हम लास्ट में गार्निशिंग करेंगे तो हम इसको आधी प्याज को निकालेंगे और आधी प्याज इसी में ही छोड़ देंगे। अब इस प्याज में हम डाल देंगे कुछ होल स्पाइसेस, जिसमें से तेज़ पत्ता लिया है एक हमने, दो दालचीनी के छोटे टुकड़े, चार पांच लौंग, आधा चम्मच जीरा, छः सात काली मिर्च के दाने, एक बड़ी इलायची और दो हरी इलायची है। इसमें हम डाल के एक से दो मिनट तक इसे भी चला के चला लेंगे अच्छे से। अब होल स्पाइसेस को भी प्याज के साथ हमने फ्राई कर लिया है और गैस की फ्लेम स्लो ही रखी है हमने। और यहाँ हमने दो चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया है, इसे भी डाल देंगे। अब मिक्स करते हुए जिंजर गार्लिक के पेस्ट को भी हम अच्छे से कुक करेंगे और गैस की फ्लेम हमने मीडियम टू हाई रख दी है। हमें दो मिनट तक जिंजर गार्लिक के पेस्ट को भी अच्छे से भून लिया है। अब यहाँ हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, जिसे थोड़े मोटे टुकड़ों में हमने काट लिया है, इसे भी डाल देंगे। टमाटरों के साथ में हम इसमें नमक भी डाल देंगे और साथ में ही हम इसे पकाएंगे मिक्स करते हुए। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखी है हमने। और यहाँ हमने चार से पाँच हरी मिर्च ली है, इसे भी हम इसमें डाल देंगे।
Anda biryani में हरी मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप इसमें हरी मिर्च को ज़रूर डालें और एक चम्मच भर के हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच भर के धनिया पाउडर मिक्स करेंगे और अच्छे से मसालों को हम भूनेंगे, साथ में ही सारी चीज़ों को मिलाते हुए। मसालों को भूनते हुए टोटल हमें 10 मिनट हो चुके हैं और इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। अगर मसाले आपके भूनते वक्त तले पे लगते हों तो आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के भून सकते हैं। अब यहाँ हमने दो चम्मच बिरयानी मसाला लिया है, इसे भी हम डाल देंगे। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से अवेलेबल होता है और इससे हमारी बिरयानी का टेस्ट बढ़कर आता है। हम एक मिनट तक और इसे मसालों के साथ स्टर करेंगे। और अब हमने गैस की फ्लेम स्लो कर दी है क्योंकि अब हम स्लो फ्लेम पे ही मसालों को भूनेंगे। स्लो फ्लेम पे एक से दो मिनट और हो गए हैं मसालों को भूनते हुए। यहाँ हमने तीन से चार चम्मच मीठा दही लिया है, जिसे हम इसमें डाल के इसे भी अच्छे से हम मसालों के साथ दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। और गैस की फ्लेम इस टाइम हमने मीडियम टू हाई रख दी है। हमने दो मिनट तक और अच्छे से दही के साथ ही मसालों को भून लिया है। बहुत अच्छे से मसाले हमारे भुन गए हैं और बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है। यहाँ मैंने आधा घंटा पहले चावलों को भिगो के रखा था। चावल बहुत अच्छे से भीग गए हैं और इसे मैंने भिगोते टाइम अच्छे से पानी से, दो तीन पानी से चावलों को धो लिया था। अब हमारे चावल बहुत अच्छे से भीग चुके हैं। अब इसी पानी के साथ ही हम इसे अपनी ग्रेवी में डाल देंगे। हमने यहाँ आधा किलो चावल लिए हैं और चावल को हमने आधा घंटा पहले भिगो के रखा था, तो हम इसमें सिर्फ ढाई गिलास ही पानी का यूज़ करेंगे, इससे ज़्यादा हम पानी नहीं डालेंगे। हमने इसमें पानी ऐड कर दिया है और इस तरह से हमारे एक बिरयानी बहुत ही टेस्टी बनेगी और बहुत ही खिली खिली बनेगी। और यहाँ हमने वन फोर कप दूध लिया है, दूध को हम इसमें डालेंगे। इससे क्या होगा, हमारी बिरयानी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही खिली खिली बनती है। इस तरह से बिरयानी अगर हम बनाते हैं तो इसका एक एक दाना बहुत ही खिला खिला बनेगा और टेस्ट भी काफ़ी बढ़ता हुआ ही आता है इसका। हमने इसमें अभी बिल्कुल भी नमक नहीं डाला है। अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। नमक डाल के अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। पानी डालते वक्त हमने गैस की फ्लेम को हाई कर दिया था। अब इसमें बॉईल आना शुरू हो गया है। अभी हम इसे हाई फ्लेम पे इसी तरह ही छोड़ेंगे और चमचे से चला लेंगे ताकि अच्छे से नमक मिक्स हो जाए और चावल अच्छे से ऊपर नीचे हो जाएं। बहुत अच्छे से इसमें बॉईल आना शुरू हो गया है। गैस की फ्लेम हमने अभी हाई रखी है। अब हम एक एक करके अंडे सेट करते जाएंगे। आप देख सकते हैं हमारे अंडे कितने अच्छे दिख रहे हैं। इसमें सारे हमने अंडे सेट कर दिए हैं। अब ऊपर से हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे। हमने इसमें हरा धनिया डाल दिया है और अब हम इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम करके 10 मिनट के लिए इसी तरह ही छोड़ेंगे। फिर हम इसे 10 मिनट बाद चेक करेंगे। गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो ही रखना है हमें। 10 मिनट हो गए हैं, हम 10 मिनट बाद चेक करेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत ही अच्छी, बहुत ही मज़ेदार हमारी एक बिरयानी बनकर तैयार है। इसका एक एक दाना बहुत ही खिला खिला बना है। हम आपको इसको सर्व कर कर दिखाएंगे।
हमने इसकी प्लेटिंग कर ली है और इसे हमने धनिया पत्ती से और फ्राई करी हुई अनियन से अच्छे से गार्निश कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार, खुशबूदार हमारी अंडा बिरयानी बनकर तैयार है। ये बिरयानी आपको किसी बिरयानी से कम नहीं लगेगी, ये इतनी टेस्टी बनकर तैयार हुई है। अगर आप मेरे इस तरीके से अंडा बिरयानी बनाएंगे तो आपकी भी अंडा बिरयानी बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही डिलीशियस बनेगी, बहुत ही मज़ेदार बनेगी। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो please like ज़रूर करें। अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं करा हो, वन टाइम subscribe ज़रूर करें। फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और comment में ज़रूर बताएं आपको मेरी अंडा बिरयानी की recipe कैसी लगी।